किसी को ठगना ही क्यों ना पड़े, वह तो क्या है हराम की कमाई जो है वहाँ करना चाते हैं, टॉर्च बेशने वाले से, तबी वहाँ उत्तर में कहता है कि आपके सभी अंदाजा जो है वहाँ गलत है, पांच सल पहले जो है में और मेरा एक दोस्त, में मतलब टॉर्च समय कहता है कि आजकल जो है हर जगा अंदेरा ही अंदेरा चाया हुआ है नमस्कार, मैं हूँ हर्शीता, हिंदी लेक्चरर विद्ध्याश्रम कॉलेज मैसूर आज हम मैसूर उनिवर्सिटी के सेकेंड सेमिस्टर बीकॉम की हिंदी पाठेक्रम से जो गद्धी प्रतिबा है उसमें से जो टॉर्च बेचनी वाला पाठ है उसको देखेंगे पाठ को देखने से पहले हम जो लेक्च परिचे है उसको देखेंगे देखेंगे जो टॉर्च बेचनी वाला वहाँ एक वेंगे लेक है तो इस वेंगे लेक के रचेता है हरिशेंकर परसाई जी हरिशेंकर परसाई जी जो है हिंदी आदुनिक साहित्य के बहुती प्रसिद्य वेंगि साहित्य कार जो है वहाँ माने जाते हैं देखें इनकी जो जन्म है वहाँ 22 अगस्ट 1922 में होशंगाबाद में होती है वेंगी को एक विधा के रूप में स्थापित करने वालों में से हरिशेंकर प्रसाईजी भी वहाँ एक प्रमुक साहितिकार है इन्होंने क्या किया है वेंगी को जो है वेंगी जो सिर्फ हासे के हलके फुल के विनो तक सीमित था उसे उस दायरे से बाहर ले आकर एक तिलमिला देने वाली एक धार-दार अउजार के रूप में उन्होंने स्थापित किया है तो इससे यहाँ एक आयतिहासिक कारी है तो इसी कारण से इन्हें वेंगी साहितिके प्रमुक साहितिका जो है माना जाता है इन्होंने अपनी रचनाओं में जो जीवन के असंगतिया है, समाज में जितनी भी कूरीतिया है, कूपरताये है, जो ब्रिष्टासार सभी होते हैं, तो उस सब के बारे में जो वेंग्यात्मक टिपणिया जो है अपनी रचनाओं में यहां लिखते हैं, और उन सब के प्रति वहाँ प्रश्ण उठा दे हैं उमाज में उन्साबके प्रति जागरता लाने की जो एक कोशिश है अपने रचनाओं के जरीये वहाँ करते हैं वो भी हासिविंगी के जरीये ही तो इनकी रचनाओं में जो है एक तो यहाँ पर उनकी शैलिय और उसके साथ-साथ उनके भाषा शैलिक का भी प्राबल्ले जो है उनके रचनाओं में हम देख सकते हैं तो आए उनके प्रमुक रचनाए जो है वहाँ देखेंगे देखें चलो यात्रा करें जैसे उनके दिन फिरे हसते हैं रूते हैं सदाचार का तावीज पगडंडियों का जमाना या सभी उनके कुछ प्रमुक रचनाए है तो प्रस्त जो वेंगे लेके फिर प्रस्त पाठ जो है टार्च बेशने वाला उसमें उन्होंने क्या किया या अपर वो कहते है कि वेंगिआत्मक रूप से ही कहते है कि जो आजकल हराम की जो कमाई है वहाँ महनत और इमानदारी की कमाई से भी श्रेयस कर मानी जाती है वेंगी करते हुए वहाँ क्या कहते है अपर आजकल सबी लोग जो है आसानी से पैसे कमाना चाते है कम से कम परिश्रम में ज्यादा से ज्यादा जो पैसा है वहाँ कमाना चाते है चाहे उसके लिए उन्हें गलत रास्ते पर ही क्यों ना जाना पड़े किसी को दोका ही क्यों ना देना पड़े किसी को ठगना ही क्यों ना पड़े वह तो क्या है हराम की कमाई जो है वहा करना चाते है वही आजकल श्रेस कर मानी जाती है तो इसलिए तो आजकल सबी लोग जो है ज्यादातर लोग वहा सत्य और इमानदारी के राह से राह बटक कर जो बेईमानी और हराम की जो कमाई है उस राह को पकड़ने के लिए वहा जा रहे हैं क्यों आजकल समाज में इतना जो यहाँ पर आत्याचार, अन्याय, अधर्म यहाँ सभी हो रहा है, इसी के चलते हुए, सब भी लोग सिर्फ यहाँ पर आराम से बैठ कर पैसे जो है कमाना चाहते हैं, तो इस पार्ट में एक टॉर्च बेशने वाले के जरिये जो है एक अच् संदेश जो है इस पार्ट से हमें मिलती हैं, तो किस तरह वहाँ जो संदेश पातकों तक पहुंचाते हैं, किस तरह यहाँ पर वहाँ सब के बारे में वहेंगे करते हैं, अभी हम इसे पार्ट में ही देखेंगे, देखें पार्ट को देखने से पहले जो पात्र है उसके ब पात्र है एक लेकक को देख सकते हैं एक टॉर्च बेशने वाले को और एक धोंगी बाबा जो उस टॉर्च बेशने वाले के मित्र है तो तीनी पात्रियापरम देख सकते हैं देखें लेकक को इस पार्ट का प्रारंब कुछ इस तरह करते हैं कि वहां पहले चोराहे पर बिज दिन वहां नहीं दिखा, कल फिर दिखा, मगर इस बार उसने दाड़ी बड़ा ली थी और लंबा कुर्ता पहन रखा था, देखे वो यहापर क्या कह रहे हैं, उस टॉर्च बेशने वाले के बारे में वहां कह रहे हैं, वहां पहले जो है चौराहे पर सिगनल उपर सभी जो ह देखते थे, मगर बहुत दिन हो गए कुछ बीच में वहां नहीं दिखा, यहापर लेका कहते हैं कि कल मुझे वहां दिखा, क्या कहते हैं अभी बाद में वहां, कल मुझे दिखा, तो जैसे ही वो आगे लिखते जाते हैं, उसे देखते हैं, जैसे ही वो उसे देखते हैं, तो उससे जाकर पूछते हैं कि कहां गये थे, कहां रहे थे बाई, और ये दाड़ी केसे बढ़ा ली करके वहां उसे प्रश्न पूछते हैं, तब ही वहां कहता है कि बाहर गयाता करके कहते हुई, वह अपनी दाड़ी पर हाथ जो है वहां फैलाता है, देखे उसने लंबा दाड़ी भी छोड़ी थी, बीच में कुछ दिन वहां गायब था ना, तो लेकक उससे जाकर पूछते हैं कि अब तक तुम कहां ते दिखाई नहीं दिये, और ये दाड़ी क्या करके, दाड़ी बढ़ा ली है, ये क्या करके वहां प्रश्न पूछते हैं, तो वहां तौर्च नहीं बेच रहे हो, उसने कहा, वहां काम बंद कर दिया, अब तो आत्मा के बीतर टौर्च जल उटी है, ये सूरत चब टौर्च अब धर्त मालुम होते हैं, देखिए, पहले तो वह दाड़ी के सिंदर्व में कोई भी आपर बात नहीं बोलता है, तो लेकक फिर से उसे पूछते हैं, कि आज तौर्च नहीं बेच रहे हो करके, क्योंकि हमिशा तो वहां उस चौराय पर उसी जगे पर टौर्च बेचा करता था, तो आज क्यों नहीं बेच रहे हो करके उच सकता से जो है, या पर लेकक उसे प्रश्न पूछते हैं, तब ही वहां कहता है कि नहीं मैंने वहां काम बंद कर दिया है क्योंकि अब तो मेरे आत्मा के बीतर जो है टॉर्च जलूटी है मेरे आत्मा में टॉर्च जलूटा है इसलिए यह जो सूरच चब टॉर्च है वहां विर्थ मालूम होता है विर्थ लगता है करके टॉर्च बेशने वाले की जो बा यहाँ पर करता है तो लेकक उससे पूछते हैं तुम क्या सन्य सत्व ग्रहन करने वाले हो क्या जिसके आत्मा में आपर टॉर्च जलूटी है प्रकाश जलूटा है करके किसे दीख्षा लेकर आये ऐसे लोग जो है ऐसे हरम कोरी पर उतर आते हैं करके वहाँ पूछते हैं बाते करते हुए हैं आप मेरी आत्मा को जो चोड़ पहुचा रहे हो आपकी आत्मा को भी चोड़ पहुचती है मतलब आत्मा तो सब की ही एक है तो इसलिए इस तरह की बाते मत करो सहाब करके वहां बोलने लगता है तब ही देके आपर लेकक फिर से उससे पूछते हैं मैं यहां बताओ कि तुम एकाएक ऐसे कैसे हो गए? क्या बीवी ने तुम्हें त्याग दिया? क्या उधार मिलना बंध हो गया? क्या साहुकार ने ज्यादा तंग करना शुरू कर दिया? क्या चोरी के मामले में फस गए हो? आखिर बाहर का टॉर्च बीतर आत्मा में कैसे गुस देखिए यहां पर वहां कह रहे हैं लेकक जैसे ही आपर टॉर्च बेशने वाले केसे बाते सभी सुनते हैं उन्हें आजीब लगता है वो कहते हैं ठीक है वो सभी छोड़ दो आत्मा की बात करता है तो इसलिए कहते हैं ठीक है वो सभी छोड़ दो अभी यह बताओ कि तो टॉर्चे वहाँ जल उटी है अभी, तो इस तरह सभी जो कह रहा है, जो कामी नहीं करता अभी फिलाल, तो वहाँ पूछते हैं, कि तुम ऐसे कैसे हो गया और इसे सभी बाते तुम कैसे कर रहे हो, क्या तुम्हें बीवी ने छोड़ दिया क्या, या फिर तुम्हें उध इमाग में फिलाल अभी बहुत सारे प्रश्न जो है यहाँ पर उट रहा है, तो इसलिए वहाँ उसके सामने इस तरह का जो प्रश्न है वहाँ पूछ रहे हैं, क्योंकि अचानक से यह जो बाहर का टॉर्च, क्योंकि वो तो टॉर्च बेशने वाला था ना, इसलिए वो उ उत्तर में कहता है, कि आपके सभी अंदाजा जो है वहाँ गलत है, क्योंकि ऐसा कुछ भी नहीं है, इतना प्रश्न उन्होंने पूछा ना, कि बीवी ने चोड़ दिया क्या, या फिर साहुकार तंक कर रहे क्या, या फिर कहीं चोरी करके पकड़े गए क्या, तो यह सभी जो प्रश्न उन्हों पूछते हैं, कि यह सभी गलत है, आपका अंदाजा सभी गलत है, ऐसा कुछ भी बात नहीं है, जो बात है असल में वो तो मैं गुप्त रखना चाहता था, मतलब किसी को बताना नहीं चाहता था, मगर आप इतना पूछ रहे हैं, और मैं आज ही शहर स उसे छोड़ दिया, अभी उसके जो रूप है उसमें भी बदलाव आ गया है, तो इसका रास क्या है, यह जो बात है अभी वहालेक को कहने लगता है, देखें वो कहता है, पांच साल पहले की बात है, मैं अपने एक दोस्त के साथ हताश एक जगा बैटा था, हमारे सामने आ पहले जो है मैं और मेरा एक दोस्त, मैं मतलब टॉर्च बेशने वाला और उसका एक दोस्त, मतलब वो कहता है कि मैं और मेरा दोस्त जो है बैटे हुए थे एक सवाल को लेकर, वो कहता है कि हमारे सामने आसमान को छूता हुआ, एक प्रश्न जो है वहाँ खड़ा था, वहा सवाल था पैसे कैसे पैडा करें वहाँ प्रशन्म कीया था यहा पर है पैसे कैसे पैडा करें क्योंकि तब तो दोनों बेरोजगार थे तो इसलिए दोनों दोस्ते बैठ कर एक जगा सोच में पढ़ जाता है कि क्या करे हम कौन से काम करे या फिर कमाई कैसे करे पैसे कैसे हम कमाए करके यह जो सवाल है उनके दिमाग में रहता है इसलिए वो कहता है कि क्या है हम दोनों के सामने एक प्रश्ण जो है खडाता वो भी आसमान को छूते हुए तो इसलिए वह कहता है आगे हम दोनों ने उस सवाल की एक एक तांग पकड़िया और उसे हटाने की कोशिश करने लगे हमें पसीना आ गया पर सवाल हिला भी नहीं दोस्त ने कहा यार इस सवाल के पाउं जमीन में गहरे गड़े है यहां उखड़ेगा नहीं इसे टाला जाए देखे यहां पर अभी दोनों दोस्त है बेरोजगार है अभी वह काम कौन सा करे पैसा कैसे पैदा करे यह तो उन्हें अभी फिलाल सूझ नहीं रहा था यहां पर देखे वो कहता है मैंने और उसने दोनों ने उस प्रश्न के एक एक तांग पकड़ी और उसे वहां से हटाने की कोशिश की मगर वहां हिला भी नहीं फिर दोस्त ने कहा कि इसकी तो पाव जमेन के अंदर तक गड़ गया भी इसे हिलाना तो मुश्किले चुड़ो इसे टाली देते हैं करके तो उस प्रशन को टालने के वहाँ बहुत कोशिश करते है फिर भी वहाँ प्रशन बार-बार उनके सामने आ जाती है वो मूँ मोडने पर भी मूँ फेरने पर भी उसके सामने वही प्रशन जो है उनके सामने आती थी तो इसलिए वो सोच लेते हैं कि ठीक है ये तो ठलने वाला तो नहीं है चलो अभी इस प्रशन को जो है हम हल ही कर देंगे करके तो दोनों बैठ कर बाते करते हैं फिर एक निर्णा लेते हैं कि चलो अभी पैसे कमाने के लिए तो यहाँ पर कुछ तो काम दंदा करना पड़ता है तो जो टौर्श बेशने वाला है वो अपने दोस्ते कहता है कि ठीक है अभी हम अपने किस्मत को आजमाने के लिए दोनों अलग-अलग दिशाओं पर जाएंगे और फिर पांच साल बाद यही मिलेंगे फिर पांच साल बाद इसी तारीक को हम इसी जगह पर मिलेंगे करके जो टौर्श बेशने वाला है अपने दोस्त को कहता है तब तो दोनों के जेब में एक रुपया नहीं था तो इस तरह कहन पर जो दोस्ते वहां टौर्श बेशने वाले से कहता है कि दोनों अलग-अलग क्यों हम दोनों एकी साथ जाएंगे करके तब यह टौर्श बेशने वाला उससे कहता है कि नहीं क्या है जहां तक हमने देखा है किसमत आजमाने वालों को जो है वह अगर साथ में जाएंगे तो उनकी किस्मत एक दूसरे से टक्राने के संभावना रहती है और वह अपने काम में जो है असफल हो जाते हैं इसलिए हम क्या करेंगे अलग-अलग दिशाओं में जाएंगे अपने किस्मत को आजमाएंगे फिर पांच साल बाद यही पे मिलेंगे इसी दिनांग पर इसी डेट पर और इसी जगह पर मिलेंगे करके वहाँ कहता है फिर दोनों दोस्त अलग-अलग दिशाओं पर चले जाते हैं फिर वहाँ आगे कहने लगता है कि तो साहब हम अलग-अलग चल पड़े मैंने टॉर्च बेशने का धंदा शुरू कर दिया चवराहे पर यहां मैदान में लोगों को इखटा कर लेता और बहुत नाटकी यह ढंग से कहता आजकल सब जगह अंदेरा चाया रेता है राते बेहद काली होती है अपना ही हाथ नहीं सूचता आदमे को रास्ता नहीं दिखता वहाँ भटक जाता है देखिए अभी ऐसे सोच कर पांच साल पहले की बात अभी उसने कहा था तो इस तरह ऐसे सोच कर तो साब हम दोनों अलग-अलग दिशा पर चल पड़े तो मैंने इस शहर में आकर टॉच बेशने का काम जो है शुरू कर दिया तो आपको ही पता है तो मैं क्या करता था या पर लोगों से कहता था टॉच बेशते हुए आजकल हर जगा जो है अंदेरा चाया हुआ है तो या पर अंदेरे में जो लोग है वहां रहा बटक सकते हैं या फिर अपना याद का ये भी नहीं सूचता है आदमे को रास्ता नहीं दिखता है और वहां बटक जाता है करके देखे हरिशंकर पसाईजी ने इसकी जो रचना कब की थी तब तो यहाँ पर करेंट सभी जादा नहीं था देखे ये उस समय की बात है जब रात में बिजली सभी नहीं होते थे या फिर सबके गर में बिजली जो है वहां नहीं रहता था तो इसलिए यहाँ पर इस तरह का प्रयोग है वहां किया जा रहा है तो देखिए आपर वो टॉर्च बेशते समय कहता है कि आजकल जो है हर जगा अंदेरा ही अंदेरा चाया हुआ है तो अंदेर में जो लोग ये वहार राह बटख सकता है फिर उसके पाओ कांटों के बिन जाते हैं वहाँ गिरता है और उसके गुटने लहु लुहान हो जाते हैं उसके आसपास भयानक अंदेरा है शेयर और चीते चारो तरफ घू्वम रहे हैं साम जमीन पर रेंग रहे हैं अंदेरा सबको निगल रहा है, अंदेरा घर में भी है, आदमी रात को पेशाब करने उड़ता है, और साम पर उसका पाउप पड़ जाता है, साम उसे डस लेता है और वहां मर जाता है, यह सभी बाते कौन कर रहा है टॉर्च बेशने वाला टॉर्च बेशने वाला जो टॉर्च बेशते समय किस तरह यहाँ पर लोगों को इस सभी बाते बोल कर वह अपनी टॉर्च जो है बेचा करता था तो इस तरह वो सभी बाते कह रहा है वो कहता है कि आपको तो पता ही मैं तॉर्च किस तरह बेशता था मैं बहुत ही महनत से दूप में हो बारिश में हो यह पर चोराहे पर कड़े होकर इतने सबी बाते जो है बोल कर यह पर लोगों को टॉर्च जो है बेशता था अपनी कंपनी का जो सूरच चप टॉर्च जो है उसे बेशने के लिए लोगों को अ ये फिर आजकल जो हर जगा जो है, अंदेरा चाहिआ हुआ है, आदमी राह बटक सकता है, या फिर कहीं भी जो है, आपर शेर, चीते सभी घूमते रहते हैं, अंदेरे में वहाँ उनका शिकार भी हो सकता है, सिर्फ इतना ही नहीं, बाहर ही नहीं, गर के अंदर भी जो है, य वहां मर जाए अंदेरे में तो कुछ भी नहीं दिखाई देता है या तक कि बाहर भी चलते हुए से भी कांटों पर भी आपके पाव पढ़ सकते हैं और क्या है या पर आपका पाव जो है लहुलुहान हो सकता है खून निकल सकता है आपको छोड़ पहुंच सकते हैं किसी पत इसलिए तो इस तरह जो है यहा सभी यह बाते करते हुए वहां आगे कहता था लोगों को लोग डर जाते तब मैं कहता भाईयों यहां सही है कि अंधीरा है मगर प्रकाश भी है वही प्रकाश में मैं आपको देनी आया हूँ देखे आपर फिर वहां क्या करता इसलिए यह स वेज़ने वाला है या सभी बाते करता है कि वह जो टवर से वह है भिक जाए क्यूंकि पहले तो वह सबी बातों कर पिर लोगों को अंदेरे का जो धर है वहाँ दिखाता था, अंदेरे में उनको नुकसान पूंच सकता है, यह एसांस जो है उन्हें दिलाता था, फिर यह बात कहता कि अभी अंदेरा है तो प्रकाश भी है, अभी क्या है आप हमारे कंपनी का जो सूरच चाप टॉर्च जो है बीचा करता था, फिर देखे आपर हमारे सूरच चाप टॉर्च में वहाँ प्रकाश है जो अंदकार को दूर बगा देता है, इसी वक्त सूरच चाप टॉर्च खरीदो और अंदेरे को दूर करो, जिन बाहियों को चाहिए उन्चा हाथ करे, साहब मेरे टॉर्च बिक जात और में मज़े से जिन्दगी गुजारने लगता, देखिए आपर, क्या होता था, जैसे ही ये सभी बाते वो बोलता था, तो यहाँ पर लोग जो है क्या करते थे, उसकी जो टॉर्च वहाँ ले लेते थे, क्योंकि यह कहता था ना, अभी क्या है हमारी टॉर्च में, हमारी हमारी टॉर्च खरीदिये करके वहां कहता था, तो लोग जो है डर कर जो है, अगर जान तक बात आएगी, तो सभी लोग डर जाएंगे, तो इसलिए लोग जो है ज्यादा तर उससे टॉर्च जो है खरीदते थे, देखे कितनी होशी यारी से जो है वहाँ यहाँ पर टॉर भी करता था चाहे दूपो बारिश हो वहाँ हर दिन चौराय पर वहाँ टॉर्च जो है बेचा करता था, आज के लिए इतना ही, इसके नेक्स सेशन में हम यह देखेंगे कि अभी जो टॉर्च बेच रहा था, इतने अच्छे खासे से आपर महनत करके, होशीयारी से जो अभी वो काम बंद कर दिया उसने, और जो दोस्त था, जिससे बात होई थी, कि पांच साल के बाद फिर वो लोग मिलेंगे, वहाँ क्या काम करने लगाता, क्या है वहाँ सभी हम नेक्स सेशन में देखेंगे, धन्यवाद